Dear Students, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्लास 10 के लिए सब्जेक्ट मैथेमेटिक्स को पढ़ना जैसा कि आप जानते हैं बृत से संबंध छेत्रफल को भी हम लोग पढ़ रहे हैं ये एक्सरसाइज बात करें तो ये एक्सरसाइज 12.2 है 12.2 के कोस्टन्स हैं इस एक्सरसाइज में हम लोग कोस्टन्स का बात करें 7 तक के कोस्टन्स को complete कर लिया था पिछले क्लास में चलिए आज कोस्टन नमबर 8 से स्टार्ट करते हैं एट नमबर कोस्टन क्या है ज़रगा कोस्टन्स दिखाते हैं यहाँ पर कोशन देख रहे हैं, 15 cm भूजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान के एक कोने पर लगे खोटे से एक घोडे को 5 मिटर लंबी रसी से बांध दिया जाता है, आप देखो, बगल में फिगर है, यह एक वर्ग बना रहा है, यह वर्ग का भूजा जो है 15-15 है, हम ज तो यह 15 है, AB-15, AB-15 और AB-15 होगा, लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि एक कोना पर एक खूटा गाड दिया गया है, यहाँ पर और इससे एक रसी बंधा हुआ है, और यह रसी जो है 5 मिटर लंबी है, और इससे एक घोड़ा कोना बांध दिया गया है, जैसा कि आकरिती में आ पहला और दूसरा करके दो कोश्चन्स हैं पहला में निकालना है कि मैदान के उस भाग का छेतरफल जहां घोडा घास चर सकता है अब बताओ कि इसका जहां तक के रस्ती जाएगा उतना ही न घास चरेगा मतलब कि इतना जो यहां पर ऐसा दिया गया है तो जब ऐसा दिया गय कि एक त्रिज्य खंड बना रहा है तो जो घोडा घास चर सकता है तो वह एक त्रिज्य खंड बना रहा है और त्रिज्य खंड में ठीटा कितना लेंगे तो हम जानते हैं कि कोश्चन में एक वर्ग दिया है और वर्ग का सब कोन कितना डिगरी होता है कोन 90 डिगरी का होता ह तो यहाँ ठेटा 90 डिगरी और यह जो घोड़ा घास करने वाला जहां तक की बात है तो यह एक तरीके का त्रिजिया का काम करेगा जो पांच सेंटिमेटर दिया है यह तो पंदरह पूरा वर्ग का भूजा दिया है न यहाँ पे हम लोगों को पांच मेटर दिया है फिर बोला जा रहा है चरे जा सकने वाले छेतरफल में ब्रिधी यदि घोड़ा को पांच मिटर लंबी रसिस के अस्थान पर दस मिटर लंबी रसिस से बान दिया जाए और पाई का वेलू देख लिए कितना उपियो करना है 3.14 यानि कि कोशन नमबर 8 में पाई का वेलू दे दिया है 3.14 योज करने के लिए दूसरा कोशन जो बूल रहा है कि यदि इस घोड़े को 5 मिटर के जगह पे 10 मिटर अगर से बान दिया जाए तब घोड़ा जो छेतरफल होगा जो चरा जाने वाला छेतरफल कितना बढ़ जाएगा चले इसको हम लोग कैसे करेंगे सबसे पहले जो भी फर्स्ट कोशन है उसके लिए सबसे पहले हम लोग काम करते है एट नमबर सवाल में जो पहला कोशन है उस पे हम लोग आते है गो एक वर्ग बनाएंगे, ठीक है, यह एक वर्ग है, और इस वर्ग का भूजा जो है सम 15-15 मिटर है, यह भी 15 है, यह भी 15 मिटर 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 है, कि एक कोना से एक रस्ती के सहारे उस रस्ती का कितना लंबाई है पांच मिटर अब इसको सहारे एक घोड़ा को बान दिया गया तो ऐसे ही न घोड़ा घास चरेगा चुकि 5 मिटर रस्ती का लंबाई है और हम लोग जानते हैं कि वर्ग में प्रतेक कोन कितना डिगरी होता है 90 डिगरी तो यहाँ पे लिखिएगा दिया है ठीटा बराबर 90 डिगरी 3 जिया यानि कि R दिया है हम लोगों का कितना 5 मिटर क्योंकि घोड़ा का रस्ती का लंबाई कितना है 5 मिटर और पाई का वेलू इसमें कितना यूज करना है 3.14 तो पहला कोश्चन में था कि वह भाग का छेतरफल जहाँ पे घोड़ा द्वारा घास चरा जा सकता है तो लिखेंगे घोड़े द्वारा चरा जा सकने वाला मैदान का छेतरफल मैदान का छेतरफल यानि कि जो घोड़ा घास चर सकता है वो तो इतना ही चर सकता है ठीक है तो इसके लिए एक त्रिजखंड बन रहा है और त्रिजखंड बन रहा है ठीटा बटा 360 360 गुने πाई आर स्कॉर ठीटा के जगह पे रखिएगा 90 बटा 360 गुने पाई का वेलू 3.14 आर का स्कॉर तो आर कितना है 5 तो 5 का स्कॉर कर दिजेगा और इसको ना स्वाल्व कर लेंगे और इसको स्वाल्व करने पर जो आएगा उतना मिटर स्क्वार आंसर होगा क्योंकि मिटर में दीया है तो मिटर स्क्वार हो जाएगा चली अब दूसरे question बहाते हैं दूसरे question में बोला जा रहा है कि भाई same चीज है same वही चीज है लेकिन हमको क्या करना है इस बार कि दस मिटर रस्ती से बानना है जैसे माल लिया सब इसका वर्ग की भूजा तो 15 मिटर है सब 15-15 मिटर है हमको उसको लेकर टेंसन नहीं है सबसे पहले क्या था घोड़ा जो है 5 मिटर पे था यानि कि यहां सब माल लेते हैं 5 मिटर तो घोड़ा यहीं तक के घास चर रहा था ठीक है अब 5 के बज़ाए और 5 जोड़ दिया यानि कि अब इसको कितना कर दिया 10 टोटल 10 हो गया ना तब घोड़ा यहां तक के घास चरेगा ठीक है अब बुला जा रहा है कि कितना ब्रीधी हो गया पहले तो यहीं तक के चर रहा था ना कितना और बढ़ जाएगा यानि कि जो यहां कलर कर रहे हैं उसी का छेतर फल निकालना है तो सबसे पहले इसका नाम दे देते हैं A B C यह हो जाएगा हम लोगों का D यह C है D E यह F और यह G ठीक है तो जितना छेतर फल आया तो जितना छेतर फल तो पहले से आगया हमको बोल रहा है कि 10 मिटर से अगर रसी से बांद दिया जाया 5 मिटर के जगा पे 10 मिटर तब छेतर फल जो है कितना ब्रिधी हो जाएगा यानि कि जो color किये हैं इसका 6 तरफल निकालना है सबसे पहले क्या करेंगे तो बड़ा वाला जो 3 जेखंड मिल रहा है ना 10 वाला A, E, F, G, A बड़ा वाला 3 जेखंड का 6 तरफल निकालके और छोटा वाला 3 जेखंड का घटा देंगे तो बीच वाला नहीं पता चल जाएगा तो यहाँ पर भी लिखिएगा कि ठीटा हमको दिया है क्या क्या दिया है ठीटा 90 डिगरी तो होता होता है लेकिन इस बार त्रीजिया 10 मिटर बोल रहा है और पाई का वेलू हम ऐसा यूज करना है 3.14 तो यहां से हमको किसका निकालना है छेत्रफल में बृधी छेत्रफल में बृधी छेत्रफल में बृधी का मतलब कि यह बीच वाला बीच वाला का नाम कैसे देंगे 3.14 je C, C, E, F, G, B, D, C देख रहे हैं, C से स्टार्ट किये C, E, F, G, B, D, C यानि कि इसका छेतरफल हमको निकालना है का छेतरफल तो इसका छेतरफल निकालने के लिए क्या करेंगे बड़ा त्रिजेखंड का छेतरफल में से छोटा वाला त्रिजेखंड का घटा देंगे तो बड़े त्रिजेखंड का छेत्रफल में से छोटे त्रिजेखंड का छेत्रफल का छेत्रफल तो छोटा वाला त्रिजेखंड तो यहां हम लोगों को आंसर आ गया है यह वाला क्योंकि छोटा ही था ना 5 मिटर वाला को ना हम यहाँ छोटा बोल रहे है तो यह माइनस कर देना है जो पहला वाला आंसर आएगा उसका और बड़े त्रीजिखंड में कितना लेंगे ठीटा हो जाएगा 90 बटा 360 गुने पाई के जगा पे 3.14 गुने आर स्क्वाइर तो इसक यह इसी को बोल रहा था कि कितना छेत्रफल में ब्रिधी होगा तो हम लोग छेत्रफल में ब्रिधी का मतलब रंगीन वाला पार्ट का नाम दे दिये हैं कि इसका छेत्रफल और इसका छेत्रफल निकलेगा कैसे तो बड़े त्रीजिखंड में से छोटे त्रीजिखंड को घटा लेंगे तो कुल मिला कर इसको सिंपल वे में सॉलूशन कर लेंगे हम लोग बड़े तरी जिखन का निकाल लेज़ेगा और छोटा बाला पहले से आया रहेगा पहला कोश्चन में उसको रख दिज़ेगा इस तरीके से आंसर आ जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं कोश चांदी के तार से बनाया जाना है जिनका ब्यास 35 mm है यानि कि ब्यास ब्यास हम लोग किसको जानते हैं जो जीवा केंद्र से पास करती है उस तरीके से इसको ब्यास कहा जाता है 35 mm का ब्यास है म मतलब मिलिमेटर का ब्यास है तार को ब्रित के पांच ब्यास से बनाने में पर कौन सा, एगो हो गया, यह ब्यास एगो, दूगो, तीन गो, चार गो, पांच गो, यानि कि टोटल लाइन दिख रहा है कि पास क्या हुआ, अकेला के लिए ने गिनना है, यही हम लोगों का पांच गो है, जो यह वला का अपोजिट यह है, मतलब कि पास किया गया है सब, पांच गो लाइन है, तो पांच गो लाइन इसमें पारेंगे, टोटल दस गो त्रिजिखन मिलेगा, एगो, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, नो, दस, तो टोटल दस गो बराबर त्रिजिखन मिल रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, विभाजित किया जाता है, जै में क्या बोला जा रहा है बोला यह जा रहा है कि भाई एक ब्रीताकार ब्रूच बनाया जा रहा है जो ब्रूच का मतलब समझे डिजाइन ठीक है और यह डिजाइन जो है चांदी का बनाया जा रहा है चांदी के तार का बनाया जा रहा है तो यह भी तो चांदी होगा ना जो है ऐसा-ईसा कई हो ब्यास है पांच गोंट और ब्यास बना दियें इस नोज़ दूसरा भीयास फिर यह हुआ तीसरा ब्यास ठीक है और यह हुआ चोंथा ब्यास एक और बना देता है कहां से बना यहां से हलाएं कि मेरा बराबर नहीं बना देख रहे हैं छोटा बड़ा बन गया पांच गो तो बना है लेकिन छोटा बड़ा बन गया यह देखिए बड़ा त्रिजे खंड है य पच्छे से उसका प्रकाल की सहता से ड्रो किजिएगा और पेंसिल विगरा का यूज किजिएगा तो बराबर बनाना है ठीक यानि कि यह जो त्रिजेखन मेरे छोटा बन गया यह बड़ा बन गया तो इसको ख्याल रखेगा कैसे बनाना है तो कुल मिलाकर इभी जो ब्यास भ तो इसका त्रीजिया कैसे निकालेंगी त्रीजिया तो ब्यास का आधा होता है यानि कि 35 बटा 2 mm होगा ना इसमें ब्यास दिया है ब्यास किसको कहते हैं जब केंदर से पास कर जाए उसको ब्यास कहते है ब्यास हम लोगों को 35 mm दिया है तो त्रिजिया ब्यास का आधा होता है यानि कि ब्यास में जब दूसरे भाग कर देता है तो त्रिजिया निकल जाता है त्रिजया निकल गया अब ब्यास भी दिया है त्रिजया भी निकल लिया इसे तो पहला सवाल में बोल रहा है कि चांदी की कुल तार की कुल लंबाई यानि कि चांदी वाले तार की कुल लंबाई कुल लंबाई कितना होगा तो आप बताइए कुल लंबाई में ब्यास तो ए ब्रित गोगा नब 35 और शानिव्य पैठीश के बनाया गया है तो पांचगो नबीक ब्यास से मुना कर दिया जाए तो यह वात चान्दी के तार से जो ब्यास बनाए गया थिव्य आ estás work, अब पलस में हम ई जो परीधी बनाया गया है इभी तो कहीं न कहीं चांदी के तार से बनाया गया है यानि कि चांदी के तार की कुल लंबाई पूछ रहा है तो ब्यास भी बनाया गया है चांदी के तार से तो पांच उगो ब्यास था तो पांच उगोने ब्यास कर दियें और प्लस परीधी भी जो बनाया गया है उभी चांदी का ही बनाया गया है तो ब्रीत का परीधी को add कर देंगे क्योंकि कुल पुछ रहा था खाले ब्यास का थोड़ना निकालेंगे तो 5 गुने 35 mm और प्लस ब्रीत का परीधी होता है टू पाई आर याद होना चाहिए आपको तो 35 में 5 से गुना कर दिजेगा जो कुछ हाएगा दू गुने यहां पर पाई का वेलू तो कुछ नहीं कहा जा रहा है 10 नंबर में सरी 9 नंबर में कुछ नहीं बोला जा रहा है तो रखेंगे 22 बटा 7 और आर का जगा पर कितना रखेंगे आर के जगा पर रखेंगे 35 बटा 2 ठीक है तो यह 35 में पांच से गुना कर लिजेगा जो आएगा इसका कर लिजेगा और दोनों को फिर जोड़ देना है उतना एम एम आंसर हो जाएगा ठीक है तो ये नाइन का फॉर्स्ट कोशन था जिसमें चांदी का तार का कुल लंबाई पूछा जा रहा था तो आपको यहां पर ध्यान रखन है कि जो हम ब्रित बनाया है यह भी चांदी का है परीधी भी और ब्यास भी बोली रहा है कि चांदी के तार का है बनाया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं इसी का दूसरा कोश्चन भी है दूसरा question क्या है कि बूच के प्रतेक त्रिजेखंड का छेतर फल निकाल लिए जी हां अब बूच का प्रतेक प्रतेक का मतलब एग उकान निकालना है ठीक है तो आप बताईए कि एक बिंदू पर 360 डिगरी का कोन बनता है एक बिंदू पर कितना डिगरी तो यह कई भाग में बट रहा है, तो यहां से सबसे पहले ठीटा निकालेगा, तो ठीटा कैसे निकलेगा, तो टोटल एक बिंदू पर 360 डिगरी होता है, लेकिन यह कई गो कोन में बट रहा है, तो कई गो कोन है यह, यह 10 गो कोन है, तो 10 ते डिवाइड कर दिजे, तो यह हो तुर त्रीजया हमको दिया ही हुआ है 35 बटटा में 2 mm, ठिक है तो त्रीजया दिया है तो परतेक त्रीजया खंड का छेतर रफल यानि कि जिसको भी हम कलर कर रहना बस एके गुकि निकालना है सब के नहीं निकालना है तो ठीटा हमको हुए गया 36 और त्रीजया का मान 35 360 degree into pi r square यही न होता है theta के जगा पर कितना रखना है 36 और 360 बटा में pi के जगा पर कितना रखना है तो इस सवाल में 9 नमबर में तो pi का value नहीं न बोला है कि 3.14 रखो तो जहां नहीं बोला जाता है वहाँ 22 बटा 7 रखते हैं और r का square है यानि कि 35 बटा 2 का square अब क्या करना इसको solve कर लिजिएगा 36 बटा 360 गोने 22 बटा 7 गोने इस 35 बटा 2 का whole square है तो square का मतलब कौँची जानते हैं कि उसको 2 बार लिखना है यानि कि 35 बटा 2 गोने 35 बटा 2 अब जो कटेगा से काट चाट के और जितना आएगा उतना मिली मीटर का square करेंगे क्योंकि छेतरफल हमें सा square में होता है यह तो लंबाई पूछ रहा था तो लंबाई हमें सा मिली मीटर में होता है तो कुल मिला कर इसको दो questions आज का तो आप इसको खुद से बनाईएगा answer नए मैस करता है जरूर पूछेगा और बनाकर हमें जरूर सेंड करेंगे तो दोस्त आज के लिए इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद